Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि आप सभी लोग अपनी जगह पर ठीक ठाक से होंगे। फ्रेंड्स, आज की video में हम बात करने वाले हैं कि YouTube channel बनाते समय या YouTube channel के ऊपर हम एक ऐसी गलती कर देते हैं, एक ऐसी setting को नहीं करते जिसकी वजह से हमारा Channel Grow नहीं होता। दोस्तों, अगर आप भी एक YouTube channel बनाना चाहते हैं या अभी-अभी आपने YouTube channel बनाया है या YouTube channel पर आप काम करते हैं तो ये video आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों, video बहुत छोटी सी होगी, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट इस video का पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि यहाँ जब हम आपको बताना चाहते हैं वो आप ठीक से समझ सकें। लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप Channel पर नए हैं तो हमारे Channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और उसके बाद घंटी के निशान पर भी जरूर टच कीजिएगा ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है फ्रेंड्स और आप इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और आते हैं अपने टॉपिक पर। तो फ्रेंड्स, आज की video में हम जो बताएंगे वो होगा YouTube channel पर करने वाली सबसे बड़ी मिस्टेक जो ज़्यादातर लोग करते हैं। 90% लोग इस मिस्टेक को करते हैं जो भी नया YouTube channel बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के टाइम में YouTube channel बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। YouTube channel बहुत ही सेकंड्स के अंदर बन जाता है और वो कैसे बनता है चलिए एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। हम डायरेक्ट अपने YouTube एप्लीकेशन के ऊपर चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर देखिए आपको यहाँ पर नीचे एक साइन मिलता है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है हमको क्रिएट अ Channel. और जैसे हम यहाँ पर क्रिएट अ Channel के ऊपर क्लिक करते हैं तो हम यहाँ पर अपना YouTube का नाम रखकर अपने YouTube का Channel बना सकते हैं। तो इस तरह से YouTube channel तो हमारा बन जाता है। अब इसी तरह से इसके अंदर आप YouTube के ऊपर वीडियो भी अपलोड करना शुरू कर देते हैं। लेकिन अब मिस्टेक क्या होती है दोस्तों, YouTube एप्लीकेशन पे जब हम Channel बना लेते हैं ना तो यहाँ पर हमें वो सारी Settings नहीं मिलती जो कि YouTube channel के ऊपर हमें करनी होती है। और ये बहुत ही ज़रूरी होती है कि अगर हम चाहें हमारे YouTube को ग्रो करना, अपने Channel को ग्रो करना, इसीलिए हमारे Channel पे व्यूज़ नहीं आते या ऑडियंस हमारे Channel पर नहीं आ पाती। दोस्तों, इन Settings को करने के लिए हमें कहाँ पर जाना पड़ता है, स्टूडियो के अंदर। और स्टूडियो ऐप के अंदर भी नहीं जाना पड़ता, आपको ब्राउज़र के अंदर YouTube को खोलना ही पड़ेगा। वो किस तरह से वो मैं आपको बताता हूँ और वो कौन सी Setting है जो आपको करनी ही है वो भी आपको इस video में बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए मैंने अपना YouTube studio खोल लिया है, लेकिन यहाँ पर मैंने कोई एप्लीकेशन नहीं खोली है। यहाँ पर मैंने ब्राउज़र के अंदर YouTube के अंदर लॉगिन करा है और इस तरह का सेटअप आ चुका है। और इसको मैंने डेस्कटॉप साइट पे किया हुआ है। डेस्कटॉप साइट अगर आप नहीं जानते तो यहाँ तीन लाइनों पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप मोबाइल व्यू यानी कि मोबाइल में हम जिस तरह से देखते हैं वो, या फिर कंप्यूटर में जिस तरह से हम काम करते हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डेस्कटॉप साइट का। तो मैंने इस, इसको कंप्यूटर व्यू यानी कि जो कंप्यूटर में जिस तरह से दिखता है ना उस तरह से मैंने यहाँ पर ये किया हुआ है। तो जो Settings हमको यहाँ YouTube studio के अंदर यहाँ पर मिलती है ना, वो Settings हमें YouTube एप्लीकेशन के अंदर जब हम Channel क्रिएट करते हैं तो वो Settings हमें वहाँ पर नहीं मिलती। और ये Settings बहुत ही ज़रूरी होती है अगर हम चाहते हैं अपना Channel Grow करना। तो जब भी आप YouTube channel बनाएं या आपने अगर YouTube channel बनाया भी है तो आपको इसी तरह से गूगल ब्राउज़र के ऊपर w w w dot youtube dot com लिखना है और उसके अंदर फिर अपना जो भी YouTube आपकी जो ईमेल आईडी से जो बना हुआ है वो लॉगिन आईडी डालकर और पासवर्ड डालकर आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। और उसके बाद अपने Channel पर जाकर यहाँ पर आपको इस Setting के ऑप्शन पे चले जाना है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर Settings पे देखिए आ गए हैं। यहाँ पर हमें बहुत सारी Settings मिलती है, लेकिन यहाँ हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Settings की जो कि हमारे Channel को ग्रो करने के अंदर हेल्प करती है। ठीक है, वो क्या होती है फ्रेंड्स? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या मिलेगा, यहाँ पर देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन, एडवांस Setting और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे यहाँ पर। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कीवर्ड्स। फ्रेंड्स, कीवर्ड्स क्या होता है? कीवर्ड्स हमारे Channel को, हमारी वीडियो को रैंक करने में, ऑडियंस तक पहुंचाने में, ज़्यादा व्यूज़ लाने के लिए कीवर्ड्स ही काम करते हैं। अगर हम बात करें टैग्स की, तो टैग्स भी एक तरह के कीवर्ड होते हैं। अगर हम S E O, search engine optimization की बात करें तो वहाँ पर भी कीवर्ड ही काम करता है। और जब हमारे Channel पर कीवर्ड ही नहीं होंगे तो हमारा Channel सर्च लिस्ट में जाएगा ही कैसे, ऑडियंस तक पहुँचेगा ही नहीं और Channel Grow होगा ही नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर है ये कीवर्ड्स का एक ऑप्शन। अब यहाँ पर हमें लिखना क्या होता है, हमारा Channel जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करता है, मान लीजिए कि आपका Channel कुकिंग से बिलोंग करता है तो आपको यहाँ पर कुकिंग से रिलेटेड कीवर्ड डाल देने हैं, जैसे कुकिंग, मेकिंग पिज़्ज़ा और जो भी डिशेज़ होती हैं, सारी डिशों के नाम लिख लीजिए। अब मान लीजिए मेरा Channel अगर YouTube इन्फॉर्मेशन से बिलोंग करता है तो मैंने यहाँ पर देखिए नीचे Settings बहुत सारी यहाँ पे कीवर्ड्स लिख रखे हैं, YouTube setting, YouTube S E S E O, YouTube updates, new channel, तो इस तरह के। अगर आपका कोई Channel है टेक्निकल, या अगर आपका कोई Channel है, मान लीजिए अगर आप अनबॉक्सिंग करते हैं, नए नए रिव्यूज़ करते हैं, तो आपको यहाँ पर लिखना है review, unboxing, new products, toys, जिस भी तरह की आप अनबॉक्सिंग करते हैं। तो जिस भी कैटेगरी का फ्रेंड आपका Channel है या जिस भी कैटेगरी में अगर आप वीडियो बनाते हैं, जिस भी आइटम को लेकर अगर आप वीडियो बनाते हैं, सिंपल सी चीज़ में आपको वही कीवर्ड्स अपने यहाँ पर लिख के रखने हैं। फ्रेंड्स, आपको ये कोई भी नहीं बताएगा, जब हम कोई वीडियो बनाते हैं ना और वीडियो के अंदर जब हम टैग्स लगाते हैं, डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, तो वो काम सिर्फ उस वीडियो का होता है, उस वीडियो को वायरल करने का होता है। लेकिन यहाँ पर पूरे Channel की Setting की बात है। जब हम Channel के अंदर ही हमने Setting या कीवर्ड्स नहीं लगा रखे तो YouTube को कैसे पता चलेगा कि ये Channel इस कैटेगरी का है और उस कैटेगरी के लोगों या ऑडियंस तक वो हमारे Channel को कैसे पहुंचाएगा। तो ये Setting बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसको 90% लोग नहीं करते, क्योंकि आजकल लोग जल्दी में YouTube एप्लीकेशन पे जाकर या स्टूडियो पर जाकर Channel बना लेते हैं और यहाँ पर वो Settings अपनी नहीं करते, जो कि ये बहुत ही मैंडेटरी या ज़रूरी होती है। दोस्तों, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना और दोस्तों फैमिली के साथ इसे शेयर करना और हमारे Channel को सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब के निशान पर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए, इससे आपको हमारी नई नई वीडियो लगातार मिलती रहेगी। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।